हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल Job India में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के झांसी एंड उरई से दोस्तों नई भर्ती लेकर आ चुका हूँ। दोस्तों वैसे ऑल इंडिया भर्ती है, पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। ECHS नर्स भर्ती 2022, जी हाँ दोस्तों, ECHS नर्स भर्ती 2022 की तरफ से यहाँ पे सबसे अच्छी वैकेंसी आ चुकी है 9 पदों पर। यह भर्ती दोस्तों nursing assistant, clerk, lab technician या laboratory technician, pharmacist, dental officer, medical officer की यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। तो बहुत सारे बच्चे जो हैं उत्तर प्रदेश में फार्मासिस्ट की वैकेंसी के लिए वेट कर रहे थे, उनके लिए भी नई अपडेट है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ऑल इंडिया भर्ती है, पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इसकी लास्ट डेट की बात करें तो 16 जुलाई 2022 जो है इसकी लास्ट डेट है। 16 जुलाई तक आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में सैलरी के बारे में, क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना होगा, बिल्कुल आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाले हैं। तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको लेके चलते हैं नोटिफिकेशन पर। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है, ऊपर आप लोग चेक कर सकते हो। Ex service man contributory health scheme ECHS की तरफ से एम्प्लॉयमेंट नोटिस यहाँ पे जारी किया गया, आप लोग देख सकते हो। एम्प्लॉयमेंट नोटिस ECHS की तरफ से ये भर्ती यहाँ पे आ चुकी है, ऊपर आप लोग देख सकते हो। नीचे आप लोग यहाँ पे देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे बोला गया है कि झांसी पॉलीक्लिनिक एंड उरई से दोस्तों संविदा पर यह भर्ती निकाली गई। यहाँ पे देख सकते हो कंट्रैक्चुअल बेसिस पर ECHS and ECHS polyclinic Jhansi and Orai से दोस्तों भर्ती निकाली गई है, जिसमें आप लोग नीचे आओगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसकी जानकारी देंगे। यहाँ पे पोस्ट दिया गया है, यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी दी गई, यहाँ पे बेसिक क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस की जानकारी दी गई है। और इसके आगे जाओगे तो किस पॉलीक्लिनिक में आपकी वैकेंसी है, किस पॉलीक्लिनिक में आपकी भर्ती होगी, इसकी जानकारी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो नंबर 2 जो है डेंटल ऑफिसर की वैकेंसी है, एक वैकेंसी है जिसमें दोस्तों बीडीएस, जी हाँ बीडीएस फॉर्म को अप्लाई करेंगे और 5 इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें झांसी एंड उरई दोस्तों आपकी भर्ती होगी, यानी कि झा-, झांसी एंड उरई में जो है ये वैकेंसियाँ निकाली गई है। मेडिकल ऑफिसर की एक वैकेंसी है, एमबीबीएस के साथ कम से कम 5 इयर्स का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, तो आप लोग अप्लाई कर सकती हो। झांसी पॉलीक्लिनिक में दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है। लेबोरेटरी टेक्नीशियन नंबर 4 में एक वैकेंसी है, इसमें जो है बीएमएलटी, यानी कि अगर आपने एमएलटी में बीएससी कर रखा है या आपने डीएमएलटी कर रखा है और 3 इयर्स का एक्सपीरियंस है लैब असिस्टेंट पोजीशन पर, तो आप लोग अप्लाई करोगे लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए। झांसी आप लोगों की पोस्टिंग होगी, पॉलीक्लिनिक झांसी में दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है। क्लियर है। आगे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मासिस्ट की दोस्तों एक वैकेंसी है, और फार्मासिस्ट में जो है B pharma, D pharma apply कर सकते हैं। थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। झांसी एंड उरई से दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है। नंबर सिक्स देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नर्सिंग नर्सिंग असिस्टेंट की यहाँ पे दोस्तों वैकेंसी है, दो वैकेंसी है। इसमें जीएनएम अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी नर्सिंग फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जीएनएम प्लस फाइव ईयर्स का एक्सपीरियंस है तो आप लोग नर्सिंग असिस्टेंट में अप्लाई करोगे। झांसी आपकी पोस्टिंग होगी, यानी कि झांसी पॉलीक्लिनिक में आपकी भर्ती होने वाली है। इसी तरह से पियोन की यहाँ पे वैकेंसी है, पियोन के लिए एक वैकेंसी है। इसमें अगर आपके पास जो है सफाई कर्मचारी, चपरासी पे अगर आपके पास पाँच साल का अनुभव है तो अप्लाई कर सकते हो। कलर के लिए यहाँ पे आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है और फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। एक एक वैकेंसी है। झांसी एंड उरई में दोस्तों भर्ती निकाली गई है। बाकी आप लोग नीचे देखोगे पूरा एड्रेस दोस्तों दिया गया है, हेडक्वार्टर का यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, देख सकते हो। नीचे देखोगे तो station headquarter ECHS cell Jhansi, pin code two eight four double zero one. यहाँ पे टेलीफोन नंबर दिया गया है और टेलीफोन नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकती हो। ईमेल आईडी दिया गया है, कोई भी इंक्वायरी करना है तो आप लोग इन्हें दोस्तों मेल कर सकती हो। बाकी आप लोग जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पर दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके स्पीड पोस्ट करना है या डाक के माध्यम से या टेलीफोन के माध्यम से, जो भी है आप लोगों को बाद में जानकारी दी जाएगी जब आपका इंटरव्यू होगा। लेकिन कैसे फॉर्म को फिल करना है तो देखिए सोलह जुलाई दो हज़ार बाईस बारह बजे तक जो है आप लोगों को फॉर्म वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए। कहाँ पे? Headquarter ECHS cell Jhansi, यहाँ पे दोस्तों आपका पहुँच जाना चाहिए। एड्रेस यहाँ पे दिया गया, एड्रेस आप लोग नोट कर लो, station headquarter ECHS cell Jhansi, pin code two eight four double zero one. यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, स्पीड पोस्ट करना है या आप लोग एक सिंपल पोस्ट कर सकती हो और डाक के माध्यम से ही आपको फॉर्म भरना है। लास्ट डेट सोलह जुलाई 2022 रखी गई है। यहाँ पे सब कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, देख लो। इसके बाद दोस्तों आपका इंटरव्यू होगा and date and place for the interview की जानकारी आपको डाक के माध्यम से, टेलीफोन के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से बाद में आपको दिया जाएगा। तो आप देखिए कैसे फॉर्म को फिल करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑफलाइन मोड में ही आपको फॉर्म अप्लाई करना है, जिसे चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले वेबसाइट पे। दोस्तों मैं वीडियो बनाता हूँ तो आपको कैसे फॉर्म को भरना है, एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है, सैलरी कितनी मिलेगी, बिल्कुल ए टू जेड सारी जानकारी इस आठ मिनट की वीडियो में देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यह दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे इस वेबसाइट पे आ सकते हो। इस वेबसाइट पे आने के बाद जो है ऊपर आप लोग चेक कर सकते हो, ex service man contributory health scheme department of E S W ministry of defence. नीचे आओगे तो यहाँ पे दोस्तों डाउनलोड का ऑप्शन शो करा है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपको एक ऑप्शन शो करेगा, application form for employment notice या एम्प्लॉयमेंट इन ECHS। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो दोस्तों आपका यहाँ पे पीडीएफ जो है डाउनलोड हो जाएगा।
यहाँ पे देखिए दोस्तों पीडीएफ जो है डाउनलोड हो चुका है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से फिल करके स्पीड पोस्ट करना है, यानी कि डाक के माध्यम से आपको 16 जुलाई तक फॉर्म को फिल करना है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको अच्छे से फिल करके और यहाँ पे डिक्लेयर भी आपको करना है। और फिर दोस्तों आप लोग नीचे आओगे, देखिए सबसे पहले बात करेंगे मेडिकल ऑफिसर के लिए जो है एज क्राइटेरिया। यहाँ पे एज क्राइटेरिया जो है कंट्रैक्चुअल के लिए सिक्सटी फाइव ईयर्स रखी गई है। इसमें एम बी बी एस अप्लाई करेंगे। बाकी मैंने आपको क्वालिफिकेशन की जानकारी दे दी है। इसमें सैलरी की बात करते हैं तो पचहत्तर हज़ार रुपये दोस्तों आपको सैलरी मिलने वाली है। इसी तरह से आप लोग यहाँ पे देखोगे तो डेंटल ऑफिसर की अगर हम बात करेंगे तो पचहत्तर हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी डेंटल ऑफिसर को। इसमें B D S plus five years का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आओ नीचे आओगे तो देखिए लैब टेक्नीशियन के लिए जो है अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलेगी। और फार्मासिस्ट को दोस्तों एज क्राइटेरिया की बात करें तो फिफ्टी फाइव ईयर्स रखी गई है। यह दोस्तों एज क्राइटेरिया है। एंड लैब टेक्नीशियन के लिए fifty five years age criteria है। फार्मासिस्ट को अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये सैलरी मिलने वाली है। नीचे आओगे नर्सिंग असिस्टेंट को जो है दोस्तों fifty five years age criteria रखी गई है। इसमें अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है। इसी तरह से दोस्तों फिमो देखिए सफाई वाला के लिए जो है सोलह हज़ार आठ सौ रुपये सैलरी मिलेगी। यानी कि जो ग्रुप डी की वैकेंसी है, जैसे जो पियोन की वैकेंसी है, उसमें सोलह हज़ार आठ सौ रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है। बाकी यहाँ पे कलर की वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, बाकी आप लोग चेक कर लेना। इसके बाद दोस्तों आपको बैक जाना है और इसी वेबसाइट पे आना है। इस वेबसाइट पे दोस्तों आने के बाद जो है एक आपको ऑप्शन शो करेगा। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन शो कर रहा है कंट्रैक्चुअल स्टाफ, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉयमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके सारे नोटिफिकेशन की डिटेल्स आ चुकी है, जिसमें आपको नंबर 14 देखना है। जबलपुर रीजन से दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है। जबलपुर रीजन में झांसी एंड उरई आता है, तो जबलपुर के आगे यहाँ पे देखोगे 16 जुलाई 2022 इसकी लास्ट डेट है। तो वैकेंसीज फॉर कंट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना।